नमस्ते, अभिवादन आपका InnocentInvestor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। उसके बाद आज डिस्कस करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है SHORT SELLING। अब ये सवाल इसलिए क्योंकि बहुत सारे लोगों ने क्वेरी पूछी, सर ऐसा भी हो सकता है क्या? फिर मैंने अपने वो नए दिन याद किए बाज़ार में, तो मुझे भी लगता था ये क्या जादू है, ये क्या करिश्मा है, इसीलिए मैं आपके सामने हाजिर हूँ। कुछ लोगों को ये वीडियो बहुत बेसिक लग सकती है, लेकिन मैं आपसे एक चीज़ कहता हूँ, हो सकता है आप भी कुछ ना कुछ सीख जाएँ, इसलिए अगर आप देखेंगे आप ही का फ़ायदा। बाकी अगर आपको पता है क्या होती है तो आप वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। जिनको वीडियो पसंद आए तो वो लाइक कर देंगे। आगे बढ़ते हैं। देखिए SHORT SELLING का मतलब क्या होता है, मैं एकदम आसान भाषा में आपको समझाऊंगा, बिल्कुल रफ एंड टफ एग्जाम्पल नहीं दूंगा, बेसिक एग्जाम्पल जो आपको समझ में आ जाए। ठीक, आपका एक ब्रोकर है जिसके पास आपका अकाउंट होगा, ठीक, जिसके पास आपका ट्रेडिंग अकाउंट होगा। अभी शॉर्ट का मतलब क्या होता है, आपके पास है नहीं, मतलब किसी चीज़ की कमी है, मतलब आपके पास है नहीं और आप सेलिंग करना चाहते हो, इसके मतलब है नहीं स्टॉक, फिर भी आप बेच दो उसको, समझ गए। अब दूसरी भाषा में समझाते हैं। चलिए मान लेते हैं कि अभी अगर आप टेलीग्राम से हमारे जुड़े होंगे तो मैंने अभी दो दिन पहले वहाँ पर डाला था, शायद कल ही, हाँ कल ही हमने डाला था कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में एक टेक्निकल ब्रेकडाउन हो रहा है, यानी कि ये स्टॉक अपने टेक्निकल चार्ट्स पर नीचे जा सकता है। टेक्निकल ब्रेकडाउन का मतलब भी मैं आपको समझा देता हूँ। इसका मतलब क्या है कि ज-, नीचे जाने की संभावना बढ़ गई है, इसलिए आप छोटा सा स्टॉप लॉस ले करके इस, इस स्टॉक को शॉर्ट सेल कर दीजिए। शॉर्ट सेल का मतलब अब मैं समझा देता हूँ। आपने अपने ब्रोकर से कहा कि मेरे पास तो एसबीआई नहीं है, लेकिन मुझे लग रहा है कि एसबीआई अब सस्ता मिलने वाला है, तो एक काम करिए आप, अगर आपके पास एसबीआई हो तो ज़्यादातर केसेस में देखिए ये एक्सचेंजेस अलाउ करते हैं, लेकिन आपको समझाने के लिए मैं ये बात समझा रहा हूँ तो बहुत ध्यान से समझिएगा, एक्सचेंजेस ये चीज़ अलाउ करते हैं। अभी आपने अपने ब्रोकर से कहा कि मेरे बिहाफ पे आप किसी बंदे को एसबीआई बेच दीजिए और मैं आपको यही एसबीआई के शेयर्स वापस खरीद लूँगा, बाज़ार से खरीद लूँगा दिन के अंत में। ध्यान दीजिएगा, दिन के अंत में आपको ये सौदा कंप्लीट करना होता है अगर आप कैश में काम कर रहे हो, ठीक है। अब मैं आपको जो समझा रहा हूँ उसको समझिएगा। आपने अपने ब्रोकर से कहा किसी एक बंदे को आप एसबीआई का स्टॉक बेच दीजिए, जितने मैं कह रहा हूँ, चलिए मान लेते हैं आपने सौ क्वांटिटी कहा, आप उसको दे दीजिए अपने बिहाफ पे, मैं शाम को आपको यही स्टॉक दे दूंगा आपको आपकी ब्रोकरेज के साथ। समझ गए बात? क्या कहा आपने अपने ब्रोकर से कि सामने वाले बंदे को आप सौ स्टॉक्स दे दीजिए, किसके, एसबीआई के, मैं आपको ब्रोकरेज प्लस ये सौ स्टॉक्स बाजार के अंत तक आपको दे दूंगा। आपने ये प्रॉमिस किया अपने ब्रोकर से, आप, आपका, आपके ब्रोकर के पास आपका अकाउंट है, सारी डिटेल्स है, वो इस चीज़ पे राजी हो जाएगा। किसी बंदे को जिसको आप चाहेंगे वो बेच देगा, क्या चीज़, एसबीआई का स्टॉक। अब उस बंदे को आपके ब्रोकर ने बेच दिया। अब दिन के अंत में चलिए एसबीआई के चार्ट पर चलते हैं, आपको वहां पर बेटर एक्सप्लेन कर पाऊंगा मैं। देखिए मैंने आपको अगर समझा दूं तो यहीं पर आपको बोला था, आप जाकर टेलीग्राम पे जुड़ेंगे, InnocentInvestor Search कर लीजिए, यही रेट चल रहा था मैंने आपको बोला था टेक्निकल ब्रेकडाउन हो सकता है, बढ़िया पैटर्न बना था, आप वहाँ पर शॉर्ट कर सकते थे। अब यहाँ पर प्राइस जो था वो बहुत ऊपर था, अगर आप देखेंगे लगभग लगभग दस रुपये की गिरावट वहाँ से बड़े आराम से आई है, ठीक। अब दस रुपये सस्ता आपको एसबीआई अगर मिल जाता उसी दिन, ठीक, आपने चलिए मान लेते हैं दो सौ साठ पे बेचा, आपको दो सौ पचास पे मिल गया, ठीक, दो सौ पैंसठ पे बेचा, आपको दो सौ पचपन मिल गया। अभी क्या होगा, आपके ब्रोकर के पास स्टॉक्स थे, उसने बेच दिया, आपने दो सौ पैंसठ पे बेचा, आपने दो सौ पचपन पे उसको वापस खरीद लिया। अब दो सौ पचपन पे आपने खरीद लिया, ठीक, यही खरीदा हुआ स्टॉक आप अपने ब्रोकर को वापस दे दोगे। मतलब आप समझ गए होंगे कि दो सौ पैंसठ पे आपने अपने ब्रोकर से कहा किसी को दे दीजिए, हम आपको यही स्टॉक शाम तक लाकर किसी भी रेट पर, चाहे अब आप उससे ये भी प्रॉमिस करते हो अगर रेट बढ़ भी जाएगा तो भी मैं आपको खरीद कर दूंगा। अगर यही मान लेते हैं दो सौ पचहत्तर हो गया होता रेट तो आपका दस रुपये का लॉस हो जाता, ठीक। और दस रुपये का प्रॉफिट आपका कब हुआ, जब वो स्टॉक सस्ता हो गया, क्योंकि आप समझ रहे थे SHORT SELLING करी ही तब जाती है जब आपको ये लगता है बाजार में गिरावट आ सकती है, क्योंकि अभी गिरावट का माहौल चल रहा है तो आप ये काम कर सकते हो। ये चीज़ आपको समझ में आ जाए तो आप बड़े आराम से कर सकते हो। चलिए आपको सिंपली मैं दिखा देता हूँ। देखिए आप जाओगे किसी भी ब्रोकर के साथ आपका अकाउंट हो, आप सीधे जाइए सेल पे, कुछ कहना नहीं है, ये जो बातें मैं आपको समझा रहा था उसमें कुछ कहना नहीं है, वो चीज़ आपके समझा, आपको समझाने के लिए थी। आप सिंपली जाइए इंट्राडे पे Click कीजिए, हो सकता है लॉन्ग टर्म पे Click हो, आप इंट्राडे पे Click कीजिए, क्वांटिटी आप यहाँ पर सौ कर दीजिए या जितनी भी आपको क्वांटिटी बिकवानी हो। तो यहाँ पर आपको मार्जिन देनी पड़ेगी, मार्जिन ऑफकोर्स सी बात है कि TRADING में मार्जिन लगती है, वो आपको देनी पड़ेगी, लगभग साढ़े चार हज़ार रुपये आपके लगेंगे। आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया किसी को बेच दीजिए, आप सेल पे Click करेंगे सारी चीज़ें आपकी हो जाएंगी। अभी आगे बढ़ते हैं, यही रेट चलिए दो सौ सैंतालीस हो जाता है, जैसे दो सौ सत्तावन अभी चल रहा है, तो आप क्या करोगे, वापस आओगे बाई पे Click करोगे और एग्जिट पोजीशन में जाओगे तो भी आपका यहाँ पर बाई लिख कर आ जाएगा और यहाँ पर कोई मार्जिन रिक्वायर्ड नहीं होगी। आप जैसे ही एग्जिट करोगे आपके ब्रोकर को सेटिस्फैक्शन मिल जाएगा, चलिए हमारा शेयर हमको वापस मिल गया। ब्रोकर इसलिए खुश हो जाएगा क्योंकि उसको उसका ब्रोकरेज मिल गया। ये ट्रांजैक्शन करने के लिए आपको ये, अ, सुविधा मिल रही है कि आप गिरते हुए स्टॉक से भी पैसा कमा लो। तो गिरते हुए स्टॉक से पैसा कमाने का ये ब्रह्मास्त्र है। I hope आपको SHORT SELLING समझ में आ गई होगी। एक और चीज़ मैं आपको समझाना चाहूँगा, जैसे कि SHORT SELLING और कहाँ काम आती है, जैसे इंट्राडे में हम एक पैटर्न पे ट्रेड करवाते हैं, वो एसबीआई हो गया, और अगर आप एफ एंड ओ में ट्रेड करते हो तो जो शॉर्ट की पोजीशन है वो आपका ब्रोकर या एक्सचेंजेस जो होते हैं वो डे, मतलब जो उसको आप ओवरनाइट होल्ड भी कर सकते हो, मतलब आपको दिन के अंत में ही नहीं, आपको मही-, एक पूरा महीना मिलता है। शॉर्ट सेल करके आप बैठे रहिए, स्टॉक अभी बेच दीजिए, एक महीने बाद अगर आपको लगता है वो स्टॉक आपको सस्ता मिलने वाला है तो फिर आप अपने ब्रोकर से ये डील करते हो। इनडायरेक्ट डील होती है, डायरेक्टली होता नहीं है, मैंने कई बार आपसे कहा। तो इनडायरेक्ट डील हो गई आपके ब्रोकर से, अब अगर वो स्टॉक सस्ता मिलता है तो आपका फ़ायदा, महंगा मिलता है तो आपका घाटा, आपके ब्रोकर का कुछ नहीं जाता, इतना समझ लीजिए, क्योंकि उसको ब्रोकरेज तो मिल रही है। इसीलिए अगर आप शॉर्ट सेल करने के बारे में सोच भी रहे हो तो कई बार सोचना, क्योंकि होता क्या है यहाँ पर रिस्क बहुत है। रिस्क किस चीज़ का, जब भी आप ट्रेड करना तो स्टॉप लॉस लगा कर करना, इसलिए मैं जो भी INTRADAY_TRADING वाली वीडियो में आपको समझाता हूँ, आपको INTRADAY_TRADING वाली वीडियो में स्टॉप लॉस लगाने को जरूर बोलता हूँ, जो भी आपको स्टॉक सुझाए जाते हैं। जैसे कि अभी कल की वीडियो में हमने आपको कोटक महिंद्रा बैंक क्या दिया था, आपको स्टॉक ट्रेड करने के लिए दिया था और शॉर्ट सिग्नल इसमें यहाँ पर बना हुआ था, ठीक। अब यहाँ पर अगर आपको शॉर्ट सिग्नल मिल जाता है तो आप क्या करोगे, शॉर्ट करोगे। अब आपको मैं बोलता हूँ 0.5% का स्टॉप लॉस ले लीजिए। तो अगर ये स्टॉक यहाँ पर ट्रेड कर रहा है, चलिए 1915 रुपये पे ट्रेड कर रहा है, ठीक। अब आधा परसेंट का स्टॉप लॉस 10 रुपये के आसपास होता है, तो 1925 का आप स्टॉप लॉस लगा लोगे, 1925 रुपये का आप स्टॉप, स्टॉप लॉस लगाओगे और यहाँ से आपका टारगेट कितना होगा, आप समझ लीजिए 1915 पे ट्रेड कर रहा है तो 1895 आपका टारगेट होगा। अब 1895 आया क्या? जी हाँ आया, यानी कि हमारा सा-, टारगेट हिट हुआ था कि इसमें कोटक महिंद्रा बैंक में। अब SHORT SELLING हमने यहाँ पर करी, क्या किया हमने, अपने ब्रोकर से बोला यहाँ बेच दीजिए और हमने उसको वापस खरीद के यहाँ से, यहाँ से माल उठाया और उसको वापस दे दिया। ब्रोकर सेटिस्फाइड, उसको ब्रोकरेज मिल गई, हम सेटिस्फाइड, हमको प्रॉफिट मिल गया। लेकिन क्या हर केस में आपको प्रॉफिट ही मिलेगा? जी नहीं। जैसे आप नॉर्मली कोई स्टॉक बाई करते हो तो उसका प्राइस ऊपर जाना चाहिए, यहाँ पर आपको फ़ायदा होगा। यहाँ पर जब आप कोई स्टॉक सेल करोगे तो आपके पास प्रॉफिट तभी आएगा जब वो स्टॉक नीचे जाए। I hope आपको बातें समझ में आ गई होंगी, SHORT SELLING क्या होता है ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। एक और चीज़ बहुत सारे लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं, प्रॉफिट बुकिंग क्या होती है। प्रॉफिट बुकिंग का मतलब क्या होता है, अगर आप सिम-, आ, सिंपली आपसे कोई कह रहा है बुक प्रॉफिट या बुक लॉस, इसका मतलब क्या है, आप उसको कैंसिल कर, मतलब ऑर्डर को आप जो ऑर्डर अभी चल रहा है उसको टर्मिनेट कर दीजिए या फिर एग्जिट कर दीजिए। अब बुक प्रॉफिट और बुक लॉस अलग-अलग टर्म्स में कहे जाते हैं। आपने कोई ट्रेड लिया है तो अगर प्रॉफिट में हो तो प्रॉफिट <laughs> बुक प्रॉफिट होगा, लॉस में हो तो बुक लॉस होगा। तो बुक का मतलब ऐसे नॉर्मल भाषा की मीनिंग मत समझिएगा। बुक का मतलब ये समझ लीजिए जैसे, अ, बैलेंस शीट होती है और उसको बुक्स कहा जाता है कि हमारे बुक्स में ये प्रॉफिट आया ये लॉस आया, उस तरीके से उससे कनेक्टेड है। तो बहुत टेक्निकल टर्म में मत जाया कीजिए, सिंपली आप समझ लीजिए बुक प्रॉफिट का मतलब होता है अपना जो, अ, ऑर्डर इस वक्त चल रहा है उसको उसी वक्त एग्जीक्यूट करा देना, एग्जिट कर लेना। I hope आपको बातें समझ में आई होंगी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना और अगर ऐसी बेसिक चीज़ों पे अन्य जानकारी चाहिए हो तो नीचे कमेंट करके बता सकते हो। और जिनको ये चीज़ें पता थी और उन्होंने भी देखा तो आपको कुछ नया पता चला क्या, आप ये भी बता सकते हो। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना। कोई सुझाव हो, कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट करके या फिर NIFT India dot in visit करके पूछिएगा जरूर, मुझे अच्छा लगेगा। चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो हौसला बढ़ेगा। मिलेंगे फिर से किसी अच्छी वाली वीडियोज़ में। अगर आप लोगों की रिक्वेस्ट रही तो ऐसे ही बेसिक टर्मिनो-, टर्मिनोलॉजीज़ पे बहुत सारी वीडियोज़ आएंगी, क्योंकि आप लोगों की जिस तरीके से भी मदद हो पाए हम करने की पूरी कोशिश करेंगे। अभी के लिए इतना ही, बाय बाय।